अब सारे बच्ची देखेंगे कि मैगनीफाइंग इलास से इस लीफ्स रण दो के सिए पति कैसे जल जाती है तो सबसे पहले हमने उस्हार देखेंगे कि इसमें कौन साUV लगा है अब इस सब द्romagnet से दिखेंगे हैं कि हमने सूरे की किरनों को सूरे की किरने पड़ रही है अब यह मेंगिनिफायंग देर थोड़ सब्सक्राया करते हैं देखते हैं क्या होता है थोड़ा थोड़ा दुआ निकलना स्टार्ट हुआ है अब देखो पत्ती जल रही है तो क्यों जल रही है सूरे के प्रकास से सूरे के प्रकास में तो सारी चीजे है सूरे के प्रकास से फिर यह गास क्यों नहीं जली यह तो उत्तल लेंस हो गया उत्तल लेंस ने सूरी की किर्णों को फोकस कर दिया है और वो इसके केंद्र पर पड़ी है है ना इससे पत्ती जलने लगी है अब पत्ती के स्थान पर अगर हम कागज रखेंगे कागज भी जल जाएगा है ना रखके देख लो अगर हम पत्ती के स्थान पर क्या लेते हैं कागज तो वो भी जलने लगता है देखो हमने पत्ती के जगह क्या लिया है एक कागज लिया है और इसको हम देख रहे हैं इस पर हमने फोकस करा है तो देखें क्या होता है देखें वो भी बर्न करने लगा है यह जादू है साइंस का प्रकाश का है ना लेकिन यह जादू नहीं है यह क्यों हुआ है क्योंकि प्रकाश की किरने एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है ठीक है अपवर्तन हो रहा है रेफ्रेक्शन हो रहा है